हेलो एवरीवन, आज हम इस वीडियो में कंपैरिजन करेंगे Vivo T one pro five G में और Mi Redmi Note eleven pro plus में। देखते हैं कि बेस्ट फ़ोन कौन सा है तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले बात की जाए डिस्प्ले से तो वीवो की है डिस्प्ले 6.44 इंच की। रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको एमोलेड डिस्प्ले मिलती है। एम आई की है display six point sixty seven inch की। रेजोल्यूशन है एक हज़ार अस्सी मल्टीपल चौबीस पिक्सल। इसमें आपको सुपर एमोलेड डिस्प्ले मिलती है और आपको वीवो में 19 हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है और एम आई में है 120 हर्ट्ज़ का और डिस्प्ले क्वालिटी में एम आई बेस्ट है। एम आई में आपको पंच होल कैमरा भी मिल जाता है। प्रोसेसर की बात करते हैं तो वीवो का है स्नैपड्रैगन का seven seventy eight G five G का। सी पी यू है two point five gigahertz octa core का और सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट और जी पी यू है छः सौ बयालीस एल का। एम आई का जो प्रोसेसर है वो है स्नैपड्रैगन का सिक्स नाइन्टी फाइव का। सी पी यू है टू पॉइंट टू का हार्ट ऑक्टा कोर का और सिक्स नैनोमीटर्स का फिनफेट और जी पी यू है छः सौ उन्नीस का और प्रोसेसर की क्वालिटी में वीवो बेस्ट है। बात करते हैं बैक कैमरा की तो दोनों का है ट्रिपल। वीवो का है मेन कैमरा 64 का और एम आई का है मेन कैमरा 108 का। फ्रंट कैमरा की बात की जाए दोनों का सेम है, सोलह पिक्सल का मिल जाता है। वीवो का है वर्ड ड्रॉप नॉच के साथ और एम आई का है पंच होल कैमरा के साथ में। बैटरी लाइफ की बात करते हैं तो वीवो में मिलती है आपको चार हज़ार सात सौ एम एच की, एम आई में मिलती है आपको पाँच हज़ार एम एच की। दोनों की बैटरी नॉनेबल है, आप दोनों की बैटरी को निकाल नहीं सकते। चार्जर की बात करते हैं, दोनों में ज़्यादा डिफरेंस तो नहीं है। वीवो में चार्जर है 66 वाट का और एम आई में चार्जर है 67 वाट का। दोनों में टाइप्स का सपोर्ट है और दोनों में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर और फेस लॉक भी मिल जाता है। दोनों में आपको रैम सी मिलती है छः जी बी और आठ जी बी की और आपको वीवो की मेमोरी मिलती है एक सौ अट्ठाईस जी बी की, एम आई में है चौंसठ जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी, दो सौ छप्पन जी बी की और आपको दोनों में ही कनेक्टिविटी मिलती है फाइव जी की और वारंटी है एक साल की। और प्राइस की बात करते हैं तो वीवो का है तेईस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये, एम आई का है बीस हज़ार नौ सौ निन्यानवे रुपये। तो फिर आपको दोनों में से कौन सा फ़ोन पसंद आया कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। अगर आपको दोनों में से कोई स्मार्टफोन लेना है तो आप वीवो का स्मार्टफोन ले सकते हो क्योंकि इसमें आपको बेस्ट प्रोसेसर मिलता है। बाकी अगर आपका बजट है कम और आपको बेस्ट डिस्प्ले लेनी है तो आप एम आई का स्मार्टफोन भी ले सकते हो।